हेलो दोस्तों फिर से आपका स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं महंदरा बुलेरो मैक्सी ट्रक प्लस ब्यसिक सीन जी 2021 के कैस और फाइनेंस के प्रैस के बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तों जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दू कैस में आपको ये महंदरा बुलेरो मैक्सी ट्रक कितने का पढ़ जाएगा और फाइनेंस पर कितने का और क्या इसकी डाउन पेमिट देनी होगी और क्या इसका लोन अमाउंट निकल कर आएगा और परमंत की किस्त क्या पेक करनी होगी तो दोस्तो जानेंगे इस वीडियो में वीडियो में जादे समय ना लीते हुए वीडियो को सुरू कर लेते हैं दोस्तो हम सबसे पहले इसके कैस के प्रैस की बात कर लेते हैं दोस्तो बात करे इसकी लोकेशन की तो लोकेशन हमने इसकी जैपूर की लिए है XORUM प्रैस आपको इसके देखने को मिल जाएंगे 5,53,865 रुपे दोस्तो इंस्रोंस चार्जिस देना होगा इसका 28,125 रुपे आर्टी अमाउंट इसका पेक करना होगा 27,693 रुपे दोस्तो सभी टेक्सिस को लगा कर हमने इसके ओन रोड प्रैस निकाले है ओन रोड प्रैस आपको इसके देखने को मिल जाएंगे 6,683 रुपे तो दोस्तो ये तो हुई मेहंदरा बुलेरो मैक्शी ट्रक के कैस के बारे में जानकारी दोस्तो अब आपका बजट कम है तो हम इसके फाइनेस पर भी बात कर लेते हैं अगर आप करते हैं इसकी डाउन पैमिंट 1,75,000 रुपे तो इसका लोन अमाउंट निकल कर आएगा 4,25,683 रुपे जिस कंपनी से आप करा रहे हैं इसको फाइनेस उस कंपनी का इंट्रेस रेट अगर 9% है तो हमने इसका टाइम लिया है 48 मन्त यानिकी 4 साल का तो आपको इसकी परमंत की EMI देखने को मिल जाएगी 10,533 रुपे फिर आपको इसका टोटल अमाउंट देखने को मिल जाएगा 6,83,471 रुपे तो दोस्तो मेहंद्रा बुलैरो मैक्सी ट्रक के कैस और फाइनेस के प्रैस के बारे में दोस्तो मैंने आपको बता दिया है अगर आप मेरी वीडियो को जैपूर से देख रहे हैं तो आपको यही प्रैस देखने को मिलेंगे वहाँ के बस थोड़ा बहुत ही उपर नीचे देखने को मिल सकते हैं अन्य था आपको यही प्राइज देखने को मिलेंगे वहां के दोस्तों अगर आप भी चाते हैं किसी गाड़ी के बारे में जानना और कितनी डाउन पैमिट पर जानना चाते हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों हम आपको आपके एरिका रिपलाई देने की पुरी-पुरी कोशिस करेंगे जैसे कि दोस्तों हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूरत है तो प्लीज दोस्तों हमारे चैनल को सक्सक्राइब करें विगर बिल्कुल मत जाना दोस्तों हम आप से मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाय थाइंक्यू सो मज़ दोस्तों हमें